हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज मेरे पास दो आईसी है, TDA7265 और TDA7292। एक बार इसका नंबर देख लेते हैं। ये TDA7265 है और ये आईसी जो है TDA7292। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे इन दोनों आईसी में से बेहतर कौन सी है, इन दोनों आईसी में डिफरेंस क्या क्या है और TDA7265 को और TDA7292 को चलाने के लिए कितनी वोल्ट की जरूरत पड़ती है और हमें इन दोनों आईसी से कितना कितना आउटपुट मिल सकता है। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे जो भी electronics के वीडियो बनाऊं वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों इन दोनों आईसी की बनावट और शक्ल की बात करें तो दिखने में बिल्कुल सेम है, इनका पिन भी सेम है। दोनों आईसी का पिन ग्यारह पिन है। TDA7265 भी ग्यारह पिन की आईसी है और TDA7292 भी ग्यारह पिन की आईसी है। इन दोनों में देखने में कोई फर्क नहीं है। सबसे पहले समझते हैं इन दोनों के pinout के बारे में। TDA7265, सबसे पहले पैंसठ के बारे में जानते हैं। पिन नंबर एक, दोस्तों पिन नंबर एक माइनस वोल्टेज होता है। पिन नंबर दो आउटपुट यानी कि speaker output one. Pin number तीन प्लस वोल्टेज। पिन नंबर चार आउटपुट, आउटपुट टू यानी कि स्पीकर वन और स्पीकर टू। पिन नंबर पाँच ये म्यूट फंक्शन के लिए होता है। पिन नंबर छः माइनस वोल्टेज। पिन नंबर सात इनपुट प्लस, ये हो गया आउटपुट टू के लिए। पिन नंबर आठ इनपुट माइनस, ये भी आउटपुट टू के लिए है। पिन नंबर नौ ये ग्राउंड हो जाएगा। और पिन नंबर दस इनपुट माइनस आउटपुट वन के लिए है ये। और ग्यारह इनपुट प्लस इनपुट वन, ये भी आउटपुट वन के लिए है। यह है दोस्तों TDA7265 का pinout. दोस्तों इसमें जो प्लस वाला इनपुट है, प्लस इनपुट, ये होता है non inverting input, non inverting input. और माइनस वाला होता है इन्वर्टिंग इनपुट, इनपुट। सेम ऐसा यहाँ पर भी है, प्लस वाला नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है और माइनस वाला इन्वर्टिंग इनपुट। ठीक है दोस्तों, ये है TDA7265 का pinout. दोस्तों अब मैं एक खास बात आपको बता दूं कि TDA7265 का जो pinout है सेम टू सेम TDA7292 का भी यही सेम pinout है, यानी कि दोनों pinout में कोई फर्क नहीं है। TDA7265 हो या TDA7292 हो, दोनों का pinout सेम होता है। दोस्तों इसका मतलब ये हो गया कि अगर आपके पास TDA7265 की circuit है तो उसकी जगह पे आप TDA7292 IC लगा सकते हैं। अगर आपके पास TDA7292 का circuit है तो आप उसके ऊपर TDA7265 की IC लगा सकते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि जब आप इन दोनों IC को बदलेंगे तो सप्लाई अलग-अलग है, आउटपुट अलग-अलग है। ठीक है, तो आउटपुट और सप्लाई समझ लेंगे तो आप इन दोनों को एक ही circuit पे चला सकते हैं किसी भी IC को। ठीक है, अब समझते हैं कि TDA7265 को कितना वोल्ट देना पड़ता है और कितना आउटपुट मिलता है, और TDA7292 को कितना सप्लाई देना पड़ता है और कितना आउटपुट मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं TDA7265 के बारे में। दोस्तों TDA7265, TDA7265 ये होता है 25 वाट प्लस 25 वाट का ऑडियो IC है। ठीक है, और हम बात करें TDA7292 का, तो TDA7292 ये है 40 वाट प्लस 40 वाट का एम्प IC। ठीक है, आप देख रहे हैं TDA7265 25 वाट प्लस 25 वाट और TDA7292 40 वाट प्लस 40 वाट, दोनों में इतना फर्क है। और TDA7265 को चलाने के लिए जो सप्लाई चाहिए होती है मिनिमम 9 वोल्ट से लेकर मैक्सिमम आप 22 वोल्ट तक दे सकते हैं। प्लस और माइनस दोनों वोल्टेज की जरूरत पड़ती है इस पे। और हम TDA7292 की बात करें तो आप इस पर 10 वोल्ट से लेकर 32 वोल्ट तक आप दे सकते हैं। 9 वोल्ट से लेकर 22 वोल्ट तक TDA7265 को आप दे सकते हैं और TDA7292 को 10 वोल्ट से लेकर 32 वोल्ट तक आप इसको सप्लाई दे सकते हैं।
दोनों को जो स्पीकर मैच करेगा, अच्छी क्वालिटी का साउंड जो आएगा, दोनों में ही आठ ओम ही मैच करता है। अगर आप चार ओम लगाएंगे तो भी चलेगा, बट चार ओम में वो बात नहीं बनती जो आठ ओम में आती है। ठीक है दोस्तों, दोनों का सर्किट सेम होता है, दोनों का pinout सेम होता है। आप इसकी जगह ए आई सी लगा सकते हैं, इसकी जगह ए आई सी लगा सकते हैं। अब देखिए, आप सप्लाई और आउटपुट का फर्क है। तो जैसे बहत्तर पैंसठ का अगर आपके पास सर्किट है, वहां पर अगर इसको लगाते हैं तो आपको क्या करना होगा कि सप्लाई आपको बढ़ानी होगी। अगर आप सप्लाई नहीं बढ़ाते हैं तो भी चल जाएगा, लेकिन आउटपुट कम मिलेगा। और टी डी ए बहत्तर पैंसठ को टी डी ए बहत्तर बानवे के सर्किट पे लगाते हैं तो आपको सप्लाई कम करना पड़ेगा, वरना टी डी ए बहत्तर पैंसठ आई सी खराब हो जाएगी। टी डी ए बहत्तर पैंसठ स्टीरियो और मोनो दोनों में बन जाता है, स्टीरियो और मोनो में दोनों बन जाएगा। अगर आप स्टीरियो में बनाते हैं तो पच्चीस वाट प्लस पच्चीस वाट मिलेगा, मोनो में बनाते हैं तो आपको चालीस वाट का आउटपुट मिल जाएगा। ऐसे ही टी डी ए बहत्तर बानवे को अगर आप स्टीरियो में बनाते हैं, ये भी स्टीरियो मोनो दोनों बन जाता है, स्टीरियो और मोनो। अगर आप इसको स्टीरियो में बनाते हैं तो आपको चालीस वाट प्लस चालीस वाट मिलेगा, और अगर आप मोनो में बनाते हैं तो आपको मिलेगा सत्तर वाट। इसके अलावा इन दोनों आईसी में एक खास बात और है कि इन दोनों आईसी को प्लस माइनस वोल्टेज की जरूरत तो पड़ती पड़ती है। अगर आप इसको सिंगल सप्लाई पे चलाना चाहते हैं तो भी ये चल जाता है, बट सर्किट में थोड़ी सी चेंजिंग होती है। मैं अगले वीडियो में बता दूंगा कि सिंगल सप्लाई पे आईसी कैसे चलती है। अगर मैं इसी वीडियो में बताना चाहूँ तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा, इसलिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बता दूंगा कि सिंगल सप्लाई पे आईसी कैसे चलती है। इन दोनों आईसी में दोस्तों जो डिफरेंस है, जो दोनों में फर्क है, सिर्फ यही दोनों फर्क है, बाकी दोनों आईसी सेम है। इनका pinout सेम है, इनकी बनावट सेम है। जो कंपोनेंट बहत्तर पैंसठ में लगता है वही कंपोनेंट बहत्तर बानवे में लगता है, बस फर्क सप्लाई का है, इनपुट का और आउटपुट का है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, नमस्कार।